भारत का आखिरी रेलवे स्टेशन, जहां आज भी सब कुछ अंग्रेजों के जमाने का है। सिंघाबाद भारत का आखिरी रेलवे स्टेशन है। यहां पिछले कई सालों से कोई यात्री ट्रेन नहीं रुकती। इस स्टेशन की खासियत है कि आज भी वैसा ही है जैसा अंग्रेज छोड़कर गए थे। यहाँ स्टेशन में हर चीज, टिकट से लेकर गियर और रेलवे बैरियर अंग्रेजों के जमाने का है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सिंहाबाद रेलवे स्टेशन की। पर उससे पहले आपको बता दें, ट्रेन में अब लोअर बर्थ सीट आनी नीचे की सीट के नियम बदल दिए हैं। दिव्यांग के लिए ट्रेन की लोअर बर्थ को रिजर्व कर दिया है। उनकी यात्रा को और सुविधाजनक बनाने के लिए ये नियम बनाया गया है। जहां तक हम सभी को पता है, ट्रेन से रोजाना हजारों लाखों यात्री सफर करते हैं। ऐसे में सीट पर आराम से बैठकर जाने के लिए लोग एक महीने पहले से ही टिकट बुक करा लेते हैं। ज्यादातर यात्रियों की कोशिश रहती है कि वो ऊपर वाली सीट की बजाय नीचे की सीट बुक करें, लेकिन रिजर्वेशन के दौरान ये सुविधा किस्मत वालों को ही मिलती है। पर अब से बुकिंग करवाते समय आपकी किस्मत भी काम नहीं आने वाली, क्योंकि लोअर बर्थ सीट के नियम बदल चुके हैं। एक आदेश के मुताबिक ट्रेन की लोअर बर्थ कुछ कैटेगरी के लोगों के लिए अब रिजर्व रहेगी। इंडियन रेलवे के अनुसार केवल दिव्यांग या फिजिकली डिसेबल्ड लोगों के लिए ट्रेन की लोअर बर्थ को रिजर्व कर दिया गया है। रेलवे बोर्ड के बदले नियम के अनुसार स्लीपर क्लास में दिव्यांगों के लिए चार, नीचे की दो, बीच वाली दो, थर्ड एसी की दो, इकोनॉमी की दो सीटों को रिजर्व किया है। इस सीट पर वो या उनके साथ साथ सफर कर रहे लोग भी बैठ सकते हैं। वहीं गरीब रथ में दो नीचे और दो ऊपर की सीटें विकलांग लोगों को दी जाएगी। हालांकि उन लोगों को सीटों का पूरा किराया देना पड़ेगा। भारतीय रेलवे के अनुसार किसी सीनियर सिटीजन, दिव्यांग या गर्भवती महिलाओं को ऊपर की सीट वाली टिकट मिलती है तो टीटी ऑन बोर्ड भी टिकट की चेकिंग के समय नीचे की सीटें उन्हें दिलवा सकता है। रेलवे नियम के अनुसार जो भी यात्री साइड लोअर बर्थ पर सफर कर रहा है, उसे साइड अपर यात्री को दिन के समय में नीचे बैठने की जगह देनी पड़ेगी। रेलवे के नियम के अनुसार अगर लोअर बर्थ पर आरएसी वाले दो यात्री पहले से यात्रा कर रहे हैं, तब भी उन्हें बर्थ वाले सीट को देनी पड़ेगी। यात्री अगर मना करता है तो इस बात की शिकायत आप टीटीसी से कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं Singhabad railway station की। ये कोई बड़ा स्टेशन नहीं है, लेकिन बहुत पुराना जरूर है। यह स्टेशन अंग्रेजों के समय का है। यहाँ अब तक कुछ नहीं बदला। बांग्लादेश की सीमा से सटा यह भारत का आखिरी रेलवे स्टेशन है, जिसका इस्तेमाल मालगाड़ियों की ट्रांजिट के लिए किया जाता है। यह स्टेशन पश्चिम बंगाल के मालदा जिले के हबीबपुर इलाके में है। आपको जानकर हैरत होगी कि सिंघाबाद से लोग कुछ किलोमीटर की दूर पर बांग्लादेश पैदल घूमने चले जाते हैं। यह वास्तव में बहुत छोटा स्टेशन जहां कोई चहल पहल नहीं दिखती। लंबे अरसे तक इस स्टेशन पर काम बंद था। आज़ादी के बाद से भारत और पाकिस्तान के बीच बंटवारे के बाद यह स्टेशन वीरान हो गया था, लेकिन फिर 1978 में इस रूट पर मालगाड़ियां शुरू हो गई। ये गाड़ियां भारत से बांग्लादेश आती जाती है। नवंबर 2011 में पुराने समझौते में संशोधन किया गया और नेपाल को इसमें शामिल कर लिया गया। यहाँ से नेपाल जाने वाली ट्रेनें भी गुजरने लगी। बता दें, बांग्लादेश से नेपाल का बड़े पैमाने पर खाद्य निर्यात होता है। इन्हें लेकर जाने वाली मालगाड़ियों की खेप रोहनपुर सिंहाबाद ट्रांजिट पॉइंट से निकलती है। ये स्टेशन कोलकाता से ढाका के बीच ट्रेन संपर्क के लिए इस्तेमाल होता था। चूंकि यह स्टेशन आज़ादी से पहले का है, इसलिए इस रूट का इस्तेमाल कई बार महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस ने ढाका जाने के लिए भी किया। एक जमाना था जब यहाँ से दार्जिलिंग मेल जैसी ट्रेनें गुजरा करती थी, पर अब यहाँ सिर्फ मालगाड़ियां ही गुजरती है। इस स्टेशन को देखकर आपको थोड़ा अजीब लग सकता है क्योंकि यह काफी पुराना है। इस स्टेशन में सब कुछ अंग्रेजों के जमाने का है, यहाँ तक कि सिग्नल, संचार और स्टेशन से जुड़े उपकरण भी। यहाँ अब भी कार्डबोर्ड के टिकट रखे हुए हैं, जो शायद ही अब कहीं दिखने को मिलते होंगे। यहाँ पर स्टेशन में रखा टेलीफोन भी बाबा आदम जमाने का है। इसी तरह सिग्नलों के लिए भी हाथ के गियरों का ही इस्तेमाल होता है। यहाँ नाम मात्र के कर्मचारी हैं। वैसे तो इस स्टेशन पर कोई भी यात्री ट्रेन नहीं रुकती, इसलिए टिकट काउंटर बंद कर दिया है, लेकिन यहाँ केवल मालगाड़ी ही रुकती है, जिन्हें रोहनपुर के रास्ते बांग्लादेश जाना होता है। यहाँ रुक कर ये गाड़ियां सिग्नल का इंतजार करती है। ऐसा नहीं है कि यहाँ के लोग नहीं चाहते कि उनके लिए ट्रेन सुविधा शुरू हो। समय समय पर इसकी मांग भी उठाई जा रही है। यहाँ से दो ट्रेनें गुजरती है, मैत्री एक्सप्रेस और मैत्री एक्सप्रेस वन। वर्ष 2008 में कोलकाता से ढाका के लिए मैत्री एक्सप्रेस शुरू हुई थी, जो 375 किलोमीटर का सफर तय करती थी। वहीं दूसरी ट्रेन कोलकाता से बांग्लादेश के एक शहर खुलने तक जाती है। हालांकि यहाँ के लोगों को आज भी यहाँ से ट्रेनें शुरू होने का इंतजार है। लोगों को आज भी उम्मीद है कि उन्हें कभी न कभी ट्रेन में चढ़ने का मौका मिलेगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आया होगा और अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द नीचे दिए गए सब्सक्राइब वाला लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन भी जरूर दबाएं ताकि आगे भी इसी तरह की Informative Videos नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद।